Hello, good morning all of the students. मैं MANOJ POONIA, UNIQUE SENIOR SECONDARY SCHOOL SIKAR के ऑनलाइन क्लासेज प्लेटफॉर्म पर आपका मोस्ट welcome. लास्ट वीडियो में हमने रेनबो बुक के चैप्टर नंबर 11, जो फाइनल लास्ट है चैप्टर है इसका, उसका फर्स्ट पार्ट पढ़ा था। ये एक ड्रामा टाइप चैप्टर है जिसमें मिस्टर लैम्ब और डेरी दो पर्सन्स हैं, वो आपस में एक दूसरे को जानते नहीं हैं, बट डेरी लैम्ब के गार्डन में आता है। तो लैम्ब का जीवन जीने का तरीका वो पॉजिटिव है, डेरी का निगेटिव है। तो लैम्ब डेरी को मोटिवेट करता है लाइफ को सहज तरीके से जीने के लिए। तो देखिए, दोनों फिजिकल हैंडीकैप है, दोनों में कुछ न कुछ कमी है, जो फर्स्ट पार्ट में हम चर्चा कर चुके हैं। नेक्स्ट इसी क्रम में सेकंड पार्ट देखिए इस चैप्टर का, मिस्टर लैम्ब। इससे पहले ये बात हुई थी, मिस्टर लैम्ब ने कहा था कि देखो वहाँ दूर तुम्हें क्या नज़र आता है गार्डन की वॉल के पास। तो उसने कहा रबिश। तो मिस्टर लैम्ब ने कहा रबिश, कूड़ा कचरा नज़र आता है। लुक बॉय लुक, देखो लड़के देखो। What do you see, देखो तुम्हें वहाँ क्या दिखाई देता है। तो डेरी बोला जस्ट, जस्ट मीन्स केवल, grass and stuff, grass means घास, स्टफ मानी पदार्थ सामग्री, वीड्स, वीड्स मीन जरूर लिख लेना खरपतवार, जो यूजलेस ग्रास होता है उसके लिए यूज करते हैं। तो डेरी बोला केवल घास खड़ा है, कुछ सामग्री पड़ी है और वीड्स उगा हुआ वहाँ पर, खरपतवार है। तो देखिए इस धरती पर कोई भी चीज़ है वो यूजलेस नहीं होती अकॉर्डिंग टू मिस्टर लैम्ब। यही बात वो डेरी को समझाता है। तो मिस्टर लैम्ब बोला सम कॉल देम वीड्स, कुछ लोग उसे खरपतवार कहते हैं। वीड्स मीन्स खरपतवार। इफ यू लाइक, लेकिन यदि तुम चाहो, देन ए वीड गार्डन, तो तुम इस खरपतवार से बना सकते हो एक बगीचा। It is the positive way of a life. कुछ लोग खरपतवार कहते हैं, बट तुम चाहो तो इस खरपतवार से भी आप बना सकते हो garden. That there is fruit, देखो वहाँ पर कुछ फल भी हैं। देर आर फ्लावर्स, वहाँ फूल भी हैं। ट्रीज, पेड़ भी हैं, और हर्ब्स, जड़ी बूटियाँ भी हैं। मीनिंग लिख लेना। फ्रूट यानी फल, फ्लावर्स मानी फूल, ट्रीज मीन्स पेड़ और हर्ब्स मानी जड़ी बूटियाँ। ऑल सॉर्ट्स, सॉर्ट्स मानी सभी प्रकार की, वहाँ सभी प्रकार के पेड़ पौधे हैं। बट ओवर there weeds, लेकिन तुम्हें उन सब के अंदर कौन नजर आया? वीड्स नजर आया। जबकि वहाँ तो ऑल सॉर्ट्स का मतलब ऑल टाइप्स ऑफ वेजिटेशन, सभी प्रकार की वनस्पति है वहाँ पर, लेकिन तुम्हें तो उनके अंदर भी वीड्स नजर आया। तो मान लो आई ग्रो वीड्स देयर, मान लो मैं वहाँ पर खरपतवार उगाता हूँ। वाई इज वन ग्रीन, वो सफ़ेद क्यों है? ग्रोइंग प्लांट, मैं पौधे उगाता हूँ। कॉल्ड ए वीड्स, कोई उन्हें वीड्स कहता है, वीड्स मानी खरपतवार कहता है। एंड अनदर फ्लावर, और दूसरा जो पौधा होता है वो एक फूल का पौधा होता है। तो एज ए विजन होता है ये तो इंसान का। मैं हरे पेड़ पौधे उगाता हूँ, कॉल्ड ए वीड, कोई उसे वीड कहता है और कोई उसे फ्लावर कहता है। वेयर इज द डिफरेंस, अंतर कहाँ है ये बताओ दोनों में। इट इज ऑल लाइफ, दोनों में जीवन है, चाहे वीड कहो चाहे फ्लावर कहो, दोनों में लाइफ है और दोनों ग्रोइंग करते हैं, ग्रोइंग मानी बढ़ते हैं। Same as you and me, जैसे तुम और मैं। तो डिफरेंस कहाँ है? मैं तो ग्रीन जो ग्रोइंग प्लांट है वो लगाता हूँ, हरे भरे पेड़ पौधे जो बढ़ते हैं, सब में जीवन है, अंतर कहाँ है? डेरी बोला we are not the same, हम दोनों सेम नहीं है, सेम मीन्स समान नहीं है हम दोनों। मिस्टर लैम्ब बोला समान ही है। I am old, मैं बूढ़ा हूँ, यू आर यंग, तुम जवान हो। You have got a burned face, तुम्हारा चेहरा जला हुआ है। I have got a tin leg, और मेरे लगा है लोहे का पैर। टिन लेग मीन्स लिख लेना लोहे का पैर। नॉट इम्पोर्टेंट, लेकिन ये दोनों चीज़ें महत्वपूर्ण है ही नहीं। यानी मैं बूढ़ा हूँ, तू जवान है, तुम्हारा चेहरा जला हुआ है, मेरा पैर है वो टूटा हुआ है, एक आर्टिफिशियल लेग लगा है, लेकिन ये चेहरा जल गया, पैर टूट गया, ये नॉट इम्पोर्टेंट है, ये महत्वपूर्ण ही नहीं है। यू आर स्टैंडिंग देयर, तुम वहाँ खड़े हो, I am sitting here, मैं यहाँ बैठा हुआ हूँ। वेयर इज द डिफरेंस, अंतर कहाँ है? तू खड़ा है, मैं बैठा हूँ, अंतर कहाँ है? तो डेरी बोला why have you got a tin leg, तुम्हारे ये लोहे का पैर कैसे लगा, ये बताओ। तो वो बताता है कि लोहे का पैर कैसे लगा। देखिए मिस्टर लैम बोला real one got blown off. Blown off का लिख लेना बम धमाके में। रियल मानी वास्तविक, ओरिजिनल जो पैर था वो ब्लोन ऑफ हो गया, यानी एक बम धमाके में या एक विस्फोट में उड़ गया। ईयर्स बैक, वर्षों पहले। लेमी लैम्ब, तब से मैं लंगड़ा लैम्ब बन गया। लेमी मीन्स लंगड़ा, लैम्ब उसका नाम है। सम किड्स से, कुछ बच्चे भी मुझे इसी नाम से पुकारते हैं कि लंगड़ा लैम्ब आ गया। हैवंट you hear them, क्या तुमने सुना नहीं क्या उन बच्चों से? देम आया है चिल्ड्रेन या किड्स के लिए। You will, तुम चाहो तो तुम भी कह सकते हो मुझे लेमी लैम्ब। लेमी लैम्ब आप भी कह सकते हो, क्योंकि it fits, ये मेरे लिए बिल्कुल फिट्स नाम है। फिट्स मानी उपयुक्त नाम है क्योंकि मैं लंगड़ा हूँ। डजंट ट्रबल मी, और लोग ऐसे कहते हैं तो मुझे कोई प्रॉब्लम है नहीं होती। ट्रबल मानी समस्या, क्योंकि मेरे लिए ये नाम बिल्कुल फिट है। फिट यानी सुटेबल है, यानी I am lame, मैं लेमी हूँ तो लंगड़ा लेम कहने से मुझे कोई प्रॉब्लम या आपत्ति नहीं है। तुम चाहो तो तुम भी कह सकते हो। डेरी बोला but you can put on trousers, लेकिन तुम तो अपने इस पैर के ऊपर ट्राउजर्स पहन सकते हो, पाजामा कह सकते हो, पैंट कह सकते हो। कवर it up, आप इसे ढक भी सकते हो। एंड नो वन सीज, फिर किसी को दिखाई नहीं देगा। They don't have to notice, तो वो लोग जब दिखाई नहीं देगा तो वो तुम्हें नोटिस नहीं करेंगे। नोटिस मानी ध्यान से नहीं देखेंगे, और स्टेयर यानी घुर घुर कर या टकटकी लगाकर नहीं देखेंगे। डेरी का कहने का मतलब है तुम अपनी अपंगता को छुपा सकते हो, पैर ढक सकते हो पैंट या पाजामे से। तो मिस्टर लेम बोला सम do some don't, कुछ लोग ध्यान से देखते हैं, कुछ लोग ध्यान से नहीं देखते हैं। They get tired of it, अंत में वो थक जाते हैं, ऊब जाते हैं। इन the end का मतलब अंत में, जब वो देखते हैं, देखते देखते थक जाते हैं। There is plenty of other things to stare at, क्योंकि इस दुनिया में और बहुत सारी चीज़ें हैं घूर घूर कर देखने के लिए। प्लेंटी ऑफ मानी पर्याप्त, अदर थिंग्स मानी दूसरी वस्तुएं बहुत सारी हैं। डेरी बोला लाइक my face, हाँ बहुत सारी हैं बोले, जैसे कि मेरा चेहरा।
तो मिस्टर लैम बोला, तू चेहरे का ही नाम क्यों ले रहा है? लाइक क्रेब एप्पल्स, भाई तेरे चेहरे को ही क्यों देखेंगे, और बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि ये जंगली सेब हैं, the weeds ये खरपतवार है, a spider climbing up a silken ladder, एक मकड़ा जो अपने रेशम की सीढ़ी पे चढ़ता है उसको देख लेंगे। स्पाइडर मानी मकड़ा, क्लाइंबिंग मान चढ़ना, सिलिकन लेडर मानी रेशम की सीढ़ी, लेडर मीन्स सीढ़ी। तो खरपतवार को देख लेंगे, सेब को देख लेंगे, स्पाइडर जो क्लाइंबिंग करता है उसको देख लेंगे। माई टॉल सन फ्लावर्स, और ये बड़े बड़े मेरे सूर्यमुखी के फूल हैं, इनको देख लेंगे। सन फ्लावर्स मीन्स होता है सूर्यमुखी के फूल। डेरी बोला ये तो थिंग्स हैं, ये तो वस्तुएँ हैं, मैं तो इंसानों की बात कर रहा हूँ। तो मिस्टर लैम बोला इट इज़ ऑल रिलेटिव, ये सारी चीज़ें आपस में जुड़ी हुई है, संबंधित हैं। रिलेटिव मानी संबंधित है। ब्यूटी एंड द बीस्ट, जैसे कि सुंदरता है उसके साथ जुड़ी रहता है बीस्ट भी, जंगलीपन भी। ये तो सारी चीज़ें हैं, जहाँ सुंदरता है वहाँ कुरूपता भी है। नेक्स्ट देखिए, डेरी बोला what is that suppose to mean, तुम्हारा कहने का मतलब क्या है, तुम्हारा कहने का क्या मतलब है। तो नेक्स्ट देखिए, मिस्टर लैम बोला यू टेल मी, तुम बता दो मुझे। डेरी बोला यू नीडंट थिंक, तुम्हें सोचने की आवश्यकता नहीं है। They haven't all told me, वे सब कुछ मुझे नहीं बताते। द फेरी स्टोरी बिफोर, जो फेरी स्टोरी होती है, अच्छी कहानियाँ होती हैं उससे पहले, वो सारी चीज़ें मुझे नहीं बताते। It is not what you look like, ऐसा नहीं है जैसे तुम दिखते हो। It is what you are inside, जैसे कि तुम अंदर से हो। हैंडसम इज हैंडसम डज, सुंदर आदमी तब सुंदर कहलाता है वो सुंदर कार्य करता है। Handsome means handsome does, does means कार्य। ब्यूटी लव्ड द मोनेस्टीरियस, सुंदरता है वो भी राक्षस से या दत्ते से प्यार करती है। मोनेस्टीरियस बिस्ट मानी विशाल दत्ते। फॉर हिमसेल्फ, स्वयं से भी। And when she kissed him, और जब वो उसका चुंबन लेती है, किस्ड मीन्स चुंबन लेना, ही change into a handsome prince, तो वो मोनेस्ट्रियस बिस्ट है वो भी एक सुंदर राजकुमार के रूप में बदल जाता है।
ओनली ही वुडंट, लेकिन वो बदलता नहीं है। He would have stayed a monstrous beast, वो अंदर से तो राक्षस प्रवृत्ति का ही रहता है। I won't change, उसी प्रकार मैं भी नहीं बदले सकता। तो कह रहा जिस प्रकार एक मोनेस्टीरियस बीस्ट होता है उसी तरह उसका किस लेने से वो प्रिंस तो बन जाता है, लेकिन अंदर से तो वो कभी नहीं बदलता। मिस्टर लेम बोला इन that way, यदि इस तरीके से सोचोगे तो नो you want, तो नहीं तुम भी कभी नहीं बदल सकते। डेरी बोला and one and no one will kiss me ever, मेरा तो कोई किस लेता ही नहीं है। ओनली my mother, केवल मेरी मदर किस लेती है, लेकिन she kisses me on other side of my face, लेकिन वो भी मेरे चेहरे को दूसरी तरफ से किस करती है। And I don't like my mother to kiss me, और मुझे अच्छा नहीं लगता मेरी मदर मेरा किस लेती है। She does it, लेकिन वो ऐसा करती है क्योंकि because she has to, क्योंकि वो ऐसा करना चाहती है। Why should I like that, मैं पसंद क्यों करूं भाई मेरी माँ जो मुझे किस लेती है। I don't care, मुझे कोई परवाह नहीं है। If nobody ever kisses me, यदि कोई भी मेरा किस नहीं लेता इस बात की मुझे कोई परवाह नहीं है। तो मिस्टर लेम बोला अरे बट do you care, लेकिन क्या तुम्हें तो परवाह है क्या? If you never kiss them, क्या तुमने कभी किस नहीं लिया उनका? डेरी बोला वोट, ये क्या बोल दिया तूने, ये क्या बोल दिया? तो मिस्टर लेम बोला गर्ल्स, लड़कियां, प्रिटी गर्ल्स, सुंदर लड़कियां, लॉन्ग हेयर लार्ज आइज, लंबे बाल बड़ी बड़ी आंखें, पीपल you love, लोग you love, लोग तुमसे ये प्यार करते हैं। तो डेरी बोला who would let me, मुझे कौन देगा प्यार करने की अनुमति? Not one, कोई नहीं देगा। तो मिस्टर लेम बोला who can tell, ये तो कौन कह सकता है, ये तो कौन कह सकता है। डेरी बोला I won't ever look different, मैं बिल्कुल भी अलग प्रकार का नज़र नहीं आऊँगा। When I am as old as you, जब मैं आप जितना बूढ़ा हो जाऊंगा तो भी मेरे अंदर कोई परिवर्तन नहीं आएगा। I shall look the same, मैं बिल्कुल सेम इसी प्रकार का नजर आऊँगा। I shall still only have half a face, यानी मैं हमेशा से आधा चेहरे वाला ही इंसान रहूँगा, कभी भी मेरा चेहरा वो पूरा होगा ही नहीं।
तो मिस्टर लैम्ब बोला, सो you will, ऐसा सोचोगे तो ऐसे ही रहोगे। बट द वर्ल्ड वोंट, लेकिन संसार तो ऐसा नहीं है। The world got a whole face, whole face मानी संपूर्ण चेहरा, संसार के तो संपूर्ण चेहरा है। And the world there to be looked at, और वर्ल्ड है वो there to be looked at, और संसार तो पूरा चेहरा ही देखता है। तो डेरी बोला, do you think this is the world, अरे क्या तुम ये सोचते हो यही संसार है? दिस ओल्ड गार्डन, ये पुराना सा बगीचा है, इसी को तुम संसार या दुनिया कहते हो क्या? तो यहाँ पर डेरी को ये भी पता नहीं कि दुनिया क्या है। तो मिस्टर लैम्ब उसे समझाएगा और पॉजिटिव तरीके से समझाएगा। वो कह रहा है यही दुनिया है क्या? मिस्टर लैम्ब बोला, समझो इस बात को, व्हेन आई एम हियर, जब मैं यहाँ हूँ, नॉट द ओनली वन, यहाँ अकेला नहीं हूँ, बट द वर्ल्ड, लेकिन यही संसार है। एज मच एज एनीवेयर, कहीं भी चले जाओ दुनिया तो ऐसी ही मिलेगी। जैसे नॉर्मली कॉमन सेंस की बात हमने सुना है, हम जहाँ रहते हैं वही हमारे लिए हमारी दुनिया है। जैसे हम एक दूसरे को कई बार ब्लेसिंग करते हैं, गुड विश के लिए कहते हैं, तू तेरी दुनिया में सुखी रह। तो उसकी दुनिया कौन सी होगी? हम जहाँ रहते हैं आसपास की जो चीज़ें हमें नज़र आती हैं और जो हमारे पास है वही तो हमारी दुनिया है। तो यही बात लैम्ब समझा रहा है डेरी को कि कहीं भी चले जाओ, एज मच एज एनीवेयर, अरे दुनिया तो ऐसी है। डेरी बोला, does your leg hurt you? Hurt मानी कष्ट होना, पीड़ा होना। क्या तुम्हें इस पैर में पीड़ा नहीं होती क्या तुम्हारे इस पैर में? तो मिस्टर लैम्ब बोला, टिन डजेंट हर्ट बॉय, अरे लड़के ये लोहे का पैर है और लोहे को दर्द नहीं होता। हर्ट मीन्स दर्द होना, पीड़ा होना, तो टिन को दर्द नहीं होता। तो नेक्स्ट देखिए, देखिए नेक्स्ट, डेरी बोला मेरा कहने का मतलब है when it came off, when it came off का मतलब जब ये लोहे का पैर ऑफ होता आपके ऊपर आकर, did it, वहाँ पे होता है क्या, यानी नीचे से पैर जुड़कर जहाँ घुटने के पास टच होता है, केम ऑफ ऊपर की तरफ आके जहाँ टकराता है पैर से, वहाँ दर्द होता है क्या। तो लैम बोला सर्टेनली, निश्चित रूप से होता है। डेरी बोला एंड now, और अब, I mean मेरा कहने का मतलब है where the tin stop at the top, मेरा कहने का मतलब है कि ये पैर जहाँ स्टॉप होता है टिन का ऊपर आके, वहाँ दर्द होता है क्या। तो मिस्टर लैम बोला now and then, now and then का मीन्स लिख लेना, कभी कभी होता है। इन वेट वेदर, जब मौसम में नमी होती है। It doesn't signify, लेकिन ये कोई ज़्यादा महत्वपूर्ण बात है नहीं है। सिग्निफाई मानी महत्वपूर्ण। डेरी बोला ओ that is something else they all say, इसका मतलब ये सब कुछ वैसा है जैसे लोग कहते हैं। Look at all those people, देखो उन सब लोगों को, who are in pen, जो कष्ट में हैं, एंड ब्रेव, और बहादुर भी हैं, नेवर क्राई, कभी रोते नहीं हैं, चीखते नहीं हैं, नेवर कंप्लेन, कभी वो शिकायत भी नहीं करते हैं, don't feel sorry for themselves, और कभी भी उनके लिए हमें कोई दुख महसूस नहीं होता है। नेक्स्ट देखिए, तो मिस्टर लैम बोला I haven't said it, मैंने भी कभी किसी से कोई शिकायत या दर्द या ऐसा कुछ नहीं कहा। डेरी बोला and think of all those people, सोचो उन सब लोगों के बारे में, वर्स ऑफ देन you, जिनकी हालत तुमसे भी ज़्यादा खराब है। थिंक, सोचो, you might have been blinded, तुम सोचो कि तुम बिल्कुल हो जाओ अंधे, और बॉर्न डीफ, और जन्मजात बहरे हो जाओ। Have to live in a wheel chair, और तुम्हें रहना पड़े व्हील चेयर पे, यानी जो चेयर होती है केवल उसी पे बैठ के पूरी लाइफ बितानी पड़े। Be daft in your head, और दिमाग से तुम हो जाओ डेफ्ट, डेफ्ट मानी पागल हो जाना। एंड ड्रीबल, और आपके जो हड्डियाँ होती हैं उनमें हो जाए रिसाव। ड्रीबल मीन्स लिख लेना, हड्डियों में रिसाव हो जाना।
तो मिस्टर लैम बोला and that is all true, ये तुम्हारी बात बिल्कुल सारी सही है। एंड you know it, और तुम जानते भी हो ये सारी बातें। तो डेरी बोला it won't make my face change, जानता तो हूँ लेकिन इससे मेरा चेहरा है वो नहीं चेंज होगा। Do you know, क्या तुम जानते हो, one day a woman went by me in the street, एक औरत है वो जा रही थी मेरे पास से सड़क सड़क। I was at a bus stop, वो सड़क सड़क जा रही थी, मैं खड़ा था बस स्टॉप पे। And she was with another woman, और उसके साथ थी एक दूसरी औरत। And she looked at me, उस औरत ने मुझे देखा। एंड she said, और उस ए दूसरी औरत ने कहा, विस्पर्ड, धीरे से, विस्पर्ड मीन्स लिख लेना, फुसफुसा कर कहा दूसरी औरत से, क्या कहा, अनदर वुमेन से। शी लुक्ड एट मी, उसने मेरी तरफ देखा और बोली, विस्पर्ड, बहुत धीरे से बोली, ओनली I heard हर, इतनी धीरे से कि जो मैंने केवल और केवल मैंने सुना। She said, उसने कहा, लुक एट that, देखो इस लड़के को, that is a terrible thing, कितनी भयानक चीज़ है। That is a face, ये एक ऐसा चेहरा है, only a mother could love, जिसे केवल एक माँ ही प्यार कर सकती है। ये कहा उस औरत ने अपने साथ चलने वाली दूसरी औरत से। तो मिस्टर लैम बोला, so you believe everything you hear then, इसका मतलब तो जो कुछ तुम सुन लेते हो उस बात पे कर लेते हो विश्वास। Then means तब, एवरीथिंग मानी सब कुछ, और बिलीव मानी विश्वास, और हियर मीन्स सुनना। डेरी बोला, it was cruel, ये बिल्कुल कड़वा सत्य है। क्रूअल मानी निर्दयी होता है, लेकिन यहाँ है कि ये बिल्कुल सत्य कह रहा हूँ जो मैं कह रहा हूँ वो। तो मिस्टर लैम बोला, may not means as such, हो सकता उस औरत के कहने का मतलब वो नहीं हो जो तुमने सुना। Just something said between them, हो सकती है उनके बात में कोई और विषय पर बातचीत हो रही हो। डेरी बोला, no, only I heard it, I heard, जोर देकर कहा केवल मैंने ही सुना, मैंने ही सुना, और किसी के बारे में वो औरत बातें नहीं कर रही थी, क्योंकि केवल और केवल मैंने सुना।
तो मिस्टर लैम बोला, एक काम कर फिर। And is that the only thing you ever heard anyone say in your life? इसका मतलब कोई किसी वस्तु के बारे में कुछ भी कहता है, वो क्या तुम्हारे ही जीवन के बारे में कहता है क्या? डेरी बोला, ओ नो, ऐसी बात तो नहीं है। I have heard a lot of thing, मैंने और भी बहुत सारी चीज़ों के बारे में सुना है। यानी लैम्ब का कहने का मतलब है कि जो कोई लोग बात करते हैं, वो सब जो बात करते हैं वो तुम्हारे ही लाइफ के बारे में करते हैं क्या? तो मिस्टर लैम्ब बोला, so now you keep your ears shut. तो एक काम करो, तुम अपने काम कान है वो हमेशा के लिए कर लो बंद। ईयर शट का मतलब कान है वो बंद कर लो अपने। डेरी बोला, you are peculiar, अरे तुम तो बड़े पिक्यूलर व्यक्ति हो, बड़े अजीब आदमी हो। पिक्यूलियर मानी अजीब। You से पिक्यूलर थिंग्स, तुम अजीब अजीब चीज़ों के बारे में बात करते हो। You ask questions, तुम प्रश्न पूछते हो। I don't understand, और मुझे आपके प्रश्न समझ में नहीं आते। तो डेरी ने ये कहा। मिस्टर लैम बोला, मैं तो इसलिए प्रश्न करता हूँ क्योंकि I like to talk, मुझे बात करना पसंद है। Have company, साथ रहना पसंद है। You don't have answer question, यदि तुम किसी क्वेश्चन का हैव टू आंसर, तो you don't have to answer, ये एल ओ है, इसको करेक्ट कर लेना, ये टू है। You don't have to answer questions, यदि तुम्हें मेरे क्वेश्चनों के उत्तर नहीं देने हैं तो you don't have to stop here at all, तो तुम्हें यहाँ बिल्कुल नहीं रुकना चाहिए। The gate is open, दरवाज़ा खुला है गार्डन का। डेरी बोला, यस बट, हाँ खुला तो है लेकिन, लेकिन का आगे उत्तर आएगा डेरी के अगले स्टेटमेंट में। देखिए मिस्टर लैम बोला, I have a hive of bees behind those trees over there, मेरे यहाँ पर मधुमक्खियों का छत्ता है जो पेड़ है मेरे उसके पीछे की तरफ। बिहाइंड those trees का मतलब जो पेड़ लगा रखे हैं उनके पीछे की तरफ मेरे पास हाइव ऑफ बीज है। सम here बीज, कुछ लोग मधुमक्खियों के गाने सुनते हैं, दे से कहते हैं बी बज, कि मधुमक्खियाँ तो भिन भिनाती हैं। But when you listen to bee for a long while, लेकिन जब तुम मधुमक्खियों को बहुत देर तक सुनोगे, दे हम, तो वे हम करती हैं, और हम मीन्स होता है सिंग, गाना गाना। I hear them singing, इसलिए मैं गाना सुनता हूँ उनका। माई बीज, मेरी मधुमक्खियों का, तो मैं मेरी मधुमक्खियों के गाने सुनता हूँ। डेरी बोला, जो ऊपर आया था ना यस बट, उसका आंसर है but I like it here, मैं यहाँ रहना पसंद करता हूँ। आई केम इन, तभी तो अंदर आया था। Because I liked it, क्योंकि मुझे पसंद है यहाँ पर। When I look over the wall, जब मैंने इसको देखा था दीवार के ऊपर से। तो इस प्रकार वो जाने के लिए कहता है, लेकिन वो जाना भी नहीं चाहता क्योंकि उसे ये जगह काफ़ी अच्छी लगती है। तो thank you for watching the video for all students. Next video में पार्ट थर्ड में हम इसी चैप्टर का शेष पार्ट और पढ़ेंगे। Stay home, stay safe.